तैमूर अली खान ने अपने नया साल अपने मामी डैडी आनी सैफ और करीना के साथ स्विट्सर लेंड में एंजॉय किया लेकिन उससे पहले सैफ ने अपने घर पर दी थी ये ग्रैंड क्रिस्मस पाटी जिसमें सारा अली खान अपने दोस्तों के साथ नजर आई थी लेकिन जनाब अब सारा अलिखान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट की हैं ये तस्वीर हैं जन में सारा बेहद खूबसूरत लग रही है अपने ब्लैक आउटफिट में हेलो नमशकार आदाब मैं हूँ अब शेक आपने लॉगिन किया है फिल्मी बीट बात चल रही है सारा अलिखान के बारे में जीहां सैफ अलिखान और अमृता सिंग की बेटी सारा अलिखान हाल ही में सैफ करीना के क्रिस्मस पार्टी में नेजर आएं इसके चलते सैफ और सारा अलिखान की एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही जिसे हाल ही में शेयर किया गया है तस्वीर में सारा अपने पापा के साथ कूल अंदाज में दिखाई दे रही है इस फोटो में जहाँ पर सैफ अलिखान ने ब्लैक कलर का कुर्ता पहना है वहीं पर सारा ने भी ब्लैक कलर का शिमरी ड्रेस पहना हुआ है पर इस तरीके से इस Christmas party में सैफ और सारा यानि कि पापा बेटी की bonding जरूर दिखी है पर ये माना जाता है कि करीना और सारा के बीच कुछ खास ठीक नहीं चल रहा है हाली में रूमर्स और भी जादा बढ़ गए थे जब तैमूर के पहले बदे पर सारा अलिखान मौजूद नहीं थी जी हाँ सैफ अली की बेटी और बेटा दोनों ही मौजूद नहीं थे अपने भाई तैमूर के बदे पर पर उसका कारण ये माना जा रहा है कि सारा अपनी फिल्म केदारनाथ की शूटिंग में बिजी है जिसका दूसरा शेडूल कम्प्लीट किया जा रहा है तो इस तरीके से फिलहाल सारा अलिखान सैफ और करीना की क्रिस्मस पार्टी में नजर आई थी वहीं पर सारा के कुछ और तस्वीरें भी है जो दोस्तों के साथ है और सभी तस्वीरों में सारा बेहद खूबसूरत नजर आ रही है वहराल आपको बता दे कि सारा अलिखान बहुत जल्द अपना बॉलिवूड डेब्यू करने वाली है फिल्म केदार नाचसे जिनमें उनके साथ नजर आने वाले हैं शोशांत सिंग राजपूत फिल्म का डिरेक्शन कर रहे हैं अब शीक कपूर सहाब और तिसंबर 2018 में ये फिल्म रिलीज होने वाली है लेकिन अभी के लिए सारा अली खान चाही हुई है सोशल मीडिया पर इंटरनेट पर खबरों में सैफ करीना के क्रिस्मस पार्टी में अपने इस लुक की वज़ज से जो हाल ही में यानि की न्यू येर के पाद हुआ है वायरल फिल्मी बीट के इस वीडियो में फिलाल इतना ही बॉलिवड और टेलिविजिन की दुनिया से जुड़ी है ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फिल्मी बीट को